सब्सक्राइब कीजिए Rj Neha style tips channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। Hello friends, welcome to my channel RJ Neha style tips. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तुलसी के फ़ायदे और गुण। दोस्तों, हमारे देश में तुलसी को एक बहुत ही पवित्र पौधा माना जाता है। हर घर में तुलसी पाई जाती है और देवी की तरह इसकी पूजा भी की जाती है। धार्मिक महत्व के साथ-साथ स्वास्थ्य की दृष्टि से भी तुलसी का बहुत ही बड़ा महत्व है। आयुर्वेद में युगों-युगों से तुलसी का उपयोग कई औषधियाँ बनाने के लिए किया जाता है। तुलसी में बहुत सारी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं और तुलसी हमारे शरीर के लिए एक एंटीबायोटिक, एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल एजेंट का काम भी करती है। तो आइए जानते हैं तुलसी के फ़ायदे। तुलसी आपकी त्वचा को निखारता है और त्वचा के रोगों को दूर करने में मददगार भी होता है। अगर आप तुलसी और नींबू के रस को बराबर मात्रा में मिलाकर अपने चेहरे पर लगाएंगे तो आपके चेहरे की झाइयाँ और फुंसियाँ ठीक होती हैं और चेहरे की रंगत में निखार भी आता है। तुलसी कैंसर जैसी भयानक बीमारियों को दूर करने में भी उपयोगी है। तुलसी की पत्तियां रोज़ चबाने से कैंसर सेल्स की ग्रोथ हमारे शरीर में नहीं हो पाती है। अगर आपको बुखार हो गया है तो तुलसी के काढ़े को बनाकर पीने से जल्दी ही ठीक हो जाएगा और इससे सर्दी जुकाम जैसी बीमारी भी ठीक हो जाएगी। अगर आपको अस्थमा है तो तुलसी के पत्ते को काले नमक के साथ अगर इसका सेवन करेंगे तो जल्दी ही ठीक हो जाएंगे। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए तो तुलसी किसी रामबाण से कम नहीं है। तुलसी ब्लड शुगर को कम करती है, जिससे डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है। किसी भी कारण से होने वाले सिर दर्द को भी तुलसी ठीक करती है। तुलसी में दर्द मिटाने के तत्व होते हैं, जिसे खाने से बहुत हद तक सभी तरह के दर्द में आराम मिलेगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि तुलसी को एंटी स्ट्रेस एजेंट भी कहा जाता है? ये हमारे शरीर में खून का संचार अच्छे से करती है और अगर आप भी स्ट्रेसफुल कंडीशन से गुजर रहे हैं तो 10 से 12 तुलसी की पत्तियां दिन में दो बार खाइए, तनाव काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
गठिया जैसी बीमारी दूर करने के लिए तुलसी की जड़, उसके पत्ते और उसकी मंजरी को बराबर मात्रा में लेकर पीस लीजिए और फिर गुड़ के साथ मिलाकर इसका सेवन कीजिए। आपकी गठिया से जुड़ी हर समस्या ठीक हो जाएगी। आँखों की हर समस्याओं को ठीक करने में तुलसी लाभदायक होती है। रोजाना श्यामा तुलसी के अर्घ की दो बूंदों को आँखों में डालिए, आपकी आँखें हमेशा चमकदार रहेंगी। अगर आपको कान की कोई समस्या है, जैसे कान बह रहा है, दर्द हो रहा है या आपको कम सुनाई देता है, तो तुलसी के रस में कपूर को मिलाकर हल्का गर्म करके कान में डाल दीजिए। कान की सभी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इसके अलावा किडनी में पथरी होने पर तुलसी के द्वारा उस समस्या से भी छुटकारा पाया जा सकता है। किडनी में पथरी यूरिक एसिड बढ़ने के कारण हो सकती है और तुलसी यूरिक एसिड को कम करने में उपयोगी होता है। इसके अलावा आप स्मोकिंग करते हैं और आप उसे छोड़ना चाहते हैं लेकिन छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो उसमें भी तुलसी कारगर है। जब भी सिगरेट पीने की इच्छा जागे तो तुलसी की कुछ पत्तियां लेकर उसको चबा लें। कुछ ही समय में आपकी सिगरेट पीने की इच्छा गायब हो जाएगी। तुलसी हमारे शरीर की इम्यूनिटी लेवल को भी बहुत हद तक इंक्रीज कर देता है, जिससे सर्दी, खांसी, जुकाम, फ्लू और वायरल ये सब शरीर पर अपना असर नहीं दिखा पाते। चाय में तुलसी डालकर पीना ठंड और बरसात के दिनों में बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। तुलसी खाने से खून साफ होता है, जिससे आपकी स्किन निखरती है और ग्लो करती है। अगर आपको एक्ने या पिंपल की परेशानी है तो तुलसी का पेस्ट अपने चेहरे पर लगाइए या फिर तुलसी की कुछ पत्तियां रोज़ चबाइए। इससे जल्दी ही आपके पिंपल्स दूर हो जाएंगे। शोध से ये पता चला है कि कोढ़ जैसी बीमारियां भी तुलसी से ठीक हो जाती हैं। घाव को भरने के लिए तुलसी और फिटकिरी को खूब बारीक पीसकर घाव पर लगाइए, जिससे आपका घाव जल्दी ही ठीक हो जाएगा। अगर आपकी स्किन जल गई है तो तुलसी का रस और नारियल तेल को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और जली हुई त्वचा पर लगा लीजिए। इससे आपकी जलन भी दूर होगी और जख्म भी जल्दी ही ठीक हो जाएगा। इसके अलावा तुलसी बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। इससे आपकी बालों की जड़ों में खुजली नहीं होती और आपके बाल झड़ने की समस्या हल होती है।
तुलसी पाउडर को नारियल तेल में मिलाकर बालों की जड़ों में मालिश कीजिए। कुछ ही दिनों में आपके बाल लंबे होना शुरू हो जाएंगे और चमकदार भी हो जाएंगे। तो ये तो थे तुलसी के कुछ हेल्थ बेनिफिट्स। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और ब्यूटी और हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.